तो अव्यय देखते हैं क्या होता है, अव्यय को पढ़ते हैं, ठीक है। अव्यय को देख लेते हैं एक बार। तो ऐसे शब्द जिनमें लिंग, वचन, पुरुष, कारक, ठीक है, आदि के कारण कोई विकार नहीं होता। विकार का मतलब परिवर्तन, मतलब कोई चेंजिंग नहीं आती है। लिंग, वचन, पुरुष, कारक आदि के कारण कोई भी परिवर्तन इसमें नहीं होता है, कोई भी विकार नहीं होता है, तो इसको अव्यय शब्द कहा जाता है, ठीक है। अव्यय मतलब जिसमें अविकारी, मतलब जिसमें विकार ना हो, ठीक है, अव्यय होते हो, ठीक है। इनका मूल रूप स्थिर रहता है, कभी बदलता नहीं। कहने का मतलब इसमें चेंजिंग नहीं आती है कभी भी। जैसे आज, आज किसी के भी साथ प्रयोग करिए कोई चेंजिंग नहीं आएगा, चाहे लिंग बदल दीजिए, स्त्रीलिंग या पुल्लिंग, चाहे जिसके साथ प्रयोग कीजिए, चाहे वचन एक वचन बहुवचन, चाहे जिसके साथ प्रयोग कीजिए, या पुरुष, चाहे जिस पुरुष के साथ प्रयोग कीजिए, कुछ बदलाव नहीं आ सकता। आज जैसे कब, इधर, किंतु, परंतु, क्यों, जब, तब और अतः, इसलिए इत्यादि, तो इसमें परिवर्तन नहीं आता है, इसलिए अव्यय कहा जाता है, अविकारी शब्द कहा जाता है। विकार इसमें नहीं होता है, विकार माने परिवर्तन। अव्यय देखिए कितने हैं, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक, ये सभी क्या हैं, अव्यय हैं, ये सभी अव्यय होते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, अब पहला देखते हैं क्रिया विशेषण, ठीक है। अब पहला देख लेते हैं क्रिया विशेषण। जो शब्द क्रिया की विशेषता बताता है उस, उसी को कहते हैं क्रिया विशेषण। अर्थ के आधार पर क्रिया विशेषण चार प्रकार के होते हैं। पहला स्थानवाचक, जैसे स्थित, स्थितिवाचक, जैसे यहाँ, वहाँ, भीतर, बाहर, ये सभी हो जाएगा इसमें। दिशावाचक, जैसे इधर उधर, दाएं बाएं, ये दिशा की बात की जा रही है। दूसरा हो जाएगा कालवाचक, इसमें समयवाचक, जैसे आज, कल, अभी, तुरंत, ये सभी समयवाचक हैं। अवधिवाचक, जैसे रात भर, दिन भर, आज, कल, नित्य, अवधिवाचक हैं। और बारंबारतावाचक, जैसे हर बार, कई बार, प्रतिदिन, ये सभी हो गया। तीसरा है परिमाणवाचक, और इसमें होगा पहला अधिकता बोधक, जैसे खूब, बहुत, अत्यंत, अति, ये हो गया। न्यूनता बोधक, जैसे जरा, थोड़ा, किंचित, कुछ। पर्याप्ति बोधक, जैसे बस, यथेष्ट, काफी, ठीक, ये हो गया। और आगे चलते हैं थोड़ा।
तुलना बोधक कम अधिक इतना उतना। श्रेणी बोधक बारी बारी, तिल तिल थोड़ा थोड़ा। ठीक है, ये हो गया हमारा। आगे चलते हैं। रीतिवाचक ऐसे वैसे, ऐसे वैसे, कैसे, धीरे, अचानक, कदाचित, अवश्य, इसलिए, तक, सा, तो, हाँ, जी, यथासंभव इत्यादि सभी रीतिवाचक हैं। और संबंध बोधक हैं जो अव्यय किसी संज्ञा के बाद आकर उस संज्ञा का संबंध वाक्य के दूसरे शब्द से दिखाते हैं। जैसे वह दिन भर काम करता रहा, तो यहाँ भर जो है ये क्या है, ये है दूसरे वाक्य से संबंध दिखा रहा है।